हाइ फ्रेंज, स्वागत है आप सबीका एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं फिर से आपके साथ तो यहाँ पर आझके इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अगर आप इसके official webpage पे आएंगे तो तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा इस form को आप कैसे apply करेंगे, कौन-कौन लोग eligible है, कैसे form को apply करना है, क्या age criteria रहने वाली है, आपका job का जो period है, वो कितने दिनों का आपका इसमें job होगा, और किस type का job आपको यहाँ पर मिलने वाला है, वो सब कुछ मैं यहाँ पर बात करूँगा, तो आप यहाँ पर देख सकते है, view, opening, online application, download, call letter, result, इस तरीके सापको इसके official website पे देखने को मिलेगा, उसके बाद अगर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको notification देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आप देखने को मिल जागा, तो यहाँ पर आप ध्यान देजेगा, तो आपको गुवाहाटी, बरौनी जो की बिहार में पड़ती है, गुजरात, हल्दिया और मतुरा, यह मतलब पानी पत, यह इतनी जगों के लिए निकल करके सामने आई है, डिगबोई के लिए भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जागा, तो यह अलग अलग छेतरों के लिए, आपको यहाँ पर देखने को मिल जागा, पारदीप और बहुत सारे जगों के लिए यह अप्रेंटिसिप निकल करके सामने आई है, तो यह आपका एक apprenticeship है, जिसमें आप यहाँ पर eligible होंगे, अगर आप इस पूरे terms and condition को fulfill करते हैं, तो बहुत अच्छी recruitment है, काफी पदों पर यह vacances निकल करके आई हैं, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं, हम लोग थोड़ा सा education के बारे में, education यहाँ पर आप दियान दिजिएगा, तो यहाँ पर आप BSC जो भी physics, chemistry, math से किये हूए हैं, या industrial chemistry से किये हूए हैं, वो ही यहाँ पर eligible हैं, उसके साथ ही साथ जो भी ITI,我ो यहाँ पर eligible होंगे, उसके बाद आपको मैं बता देता हूँ कि जो भी diploma किये हूँ है, तीन साल का ज heterochemical engineering से अगर आपने řिप्लोमा किया हुआ है या फिर आपने अगर मेकेनिकल से भी डिप्लोमा किया हुआ है तो भी आप यहां इलिजिबल होंगे electrical वाले भी डिप्लोमा जो भी किए हुए le giàशिबल से वह भी यहां पर eligible माने जाएंगे उसके साथ इससाथ Instrumentation या Instrumentation and Electronics से भी जो भी Diploma complete किये हैं, वो भी यहाँ पर eligible होंगे और यहाँ पर BA, BSC, BCOM वाले भी eligible हैं, जी हाँ अगर आपने BA complete किया हुआ है, या फिर आप BCOM से आते हैं तो भी आप यहाँ पर apprenticeship के लिए eligible माने जाएंगे तो यहाँ पर सभी के लिए opportunities निकल करके सामने आई है अगर आप class 12th pass भी है, तो भी यहाँ पर apply कर सकते हैं यहाँ पर आप ध्यान देंगे, अगर आप class 12th के साथ ही साथ अगर skill certificate holder है, domestic data entry operator का अगर आपने data entry operator का कोई भी certificate किया course तो भी आप यहाँ पर eligible माने जाएंगे, तो यहाँ पर आप ध्यान दिजेगा देखे, घुवाहाटी, बरॉनी, गुजरात, हल्दिया, मतुरा, पानीपत, डिकबोई, बोनीगाओ और पारदिल, यह इन सब जगों के लिए यह apprenticeship निकल करके आई है हर एक category में आपको vacancy देखने को मिल जाएगी, जैसे यहाँ पर आप ध्यान दिजेगा तो जेनरल वाले के लिए अलग है, EWS वाले के लिए अलग है, SC, HT, OBC, Wiklang सभी के लिए यहाँ पर कुछ नो कुछ vacancies निकल करके सामने आई है तो आपको यहाँ पर education और इसका पूरे seat के बारे में जनकारी होगे, अब मैं बात के लेता हूँ कि यह form आपको कब से कब तक भरना है तो उसके लिए मैं थोड़ा सा आपको notification में नीचे ले करके चलता हूँ, आप वीडियो में बने रहिएगा form को कैसे apply करना है वो भी मैं आपको दिखा दूँगा, एक-एक step पर आपको बताने वाला हूँ, तो आप थोड़ा से important जो notes वगरा है, वो आप यहाँ पर qualification या जो भी education criteria है, आप इसको पढ़ लेंगे, पढ़ने के बाद थोड़ा सा अगर आप नीचे आएंगे, तो age limit में आपको बता देत हो कि 18 साल यहाँ पर minimum मांगा गया है, और 24 साल maximum, तो अगर आपका date of birth 31 October 2021 को 18 साल से कम हो रहा है, तो भी आप यहाँ पर eligible नहीं है, और अगर आपका 31, 10, 2021 तक आपका age 24 साल से ज़्यादा हो रहा है, तो भी आप यहाँ पर eligible नहीं माने जाएंगे, रिजर्वेशन जो भी है SCHT का जो भी government का terms and condition है, उसके अनुसार यहाँ पर आपको दिया जाएगा, उसके साथी साथ यहाँ पर देख सकते हैं, online जो form है, वो आपको 13 November तक submit कर देना है, तो यह form आपका 22 October से live हो चुका है, जो कि last 13 November तक आपको apply कर देना है, इसकी official website है, यहाँ पर आप directly apply करेंगे, तो यह चीज मैं आपको दिखा देता हो, कैसे कैसे apply करना है, आपका selection इसमें आपका written exam होने वाला है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपका जो भी written exam होगा, जो भी आप marks obtain करेंगे, उसके अधार पर ही आपका यहाँ पर आगे का, आपका criteria या आपका stages जो भी है, वो decide किया जाएगा, तो आए हम लोग चलते हैं, form को fill up कैसे करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग इसकी official website पे चले आएंगे, Indian oil recruitment portal, आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका link की भी मैं नीचे description box में दे दिया हूँ, आप वहाँ से directly आ जाएंगे, तो यहाँ पर आप अपने education के हिसाब से अपना trade select कर लेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, अलग-अलग के लिए, अलग-अलग यहाँ पर trade दिया हूँ है, तो यहाँ पर अगर आप diploma वगरा है, technician वगरा है, जिस तरीके से भी आप अपने, जो भी मैंने आपको पहले बताया, कि जो भी आपका education हो उस हिसाब से आप अपने trade को यहाँ पर select करेंगे, तो आप देख लिजेगा, अपने हिसाब से, अगर आप fitter से है, ITI किये हुए, तो आप यहाँ पर 102 नंबर पर apply कर लेंगे, तो यह चीज़ आपको देख लेना है, उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे, आप 102 fitter के ल लेना होता है, तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, कि एगर आप एक ही जगह के लिए apply कीजिएगा, क्योंकि जो exam हो, आपका same day में exam होगा, तो आप अलग-अलग जगह में exam नहीं दे सकते हैं, तो आप एक ही जगह के लिए apply कीजिए, वो आपके लिए better होने वाला है, तो यहाँ पर जैसे मैं आपको यहाँ पर select कर देता हूँ, जैसे मैं apply करता हूँ, माली जे, मतुरा गले, तो मैं यहाँ पर मतुरा को select कर लेता हूँ, उसके बाद आप नीचे यहाँ पर proceed button पे click करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यह apply now का एक बटन आपको देख रह जाति हम लोग यहां पर आपको सब कुछ देखने को मिल जागा तो आप यहां पर тоб Lori अप इसको चाहे तो पड़ सकते हैं वरना आप यहां पर आगे नक्स बटन पर कलिक करेंगे अब यहां पर आप देखेंगे आपको अपना परसनल detail fill कर देना है तो post code आप यहां पर देख सकते हैं 102 है आप यहां पर fitter mechanical apply कर रहें उसके बाद नीचे में आपको अपना first name यहां पर enter करना है middle name अगर आपके पास है आपके नाम में तो इंटर करेंगे वरना आप यहां पर अपना last name इंटर कर लेंगे यह चीज़ ध्यान देंगे उसके बाद जो भी आपका gender हो male female यहां पर select करेंगे marital status में अगर आप single है तो single married है तो merit करेंगे उसके बाद जो भी आपका date of birth हो आप अपने date of birth को यहां पर इंटर करेंगे तो date of birth आपका 31 October 2021 तक 18 से कम नहीं होना चाहिए और 24 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए तो आप अपने अनुसार यहां पर अपने date of birth को इंटर करेंगे यह चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान से देख लेना है उसकी बाद आप अपने father का यहाँ पर उसको select करेंगे, categories को आपको ध्यान से select करना है, उसकी बाद यहाँ पर आप देखेंगे state of origin, जिस भी state का आपके पास domicile certificate हो, आवासिय प्रमान पत्र हो, आप अपने उस state को यहाँ पर select करेंगे, तो उसकी बाद नीचे आप देखेंगे physically, handicap, weeklang वगरा नहीं है, तो no रहने देंगे, उसकी बाद यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, ex-servicemen वाले यहाँ पर छोड़ देंगे, उसकी बाद यहाँ पर liability to declare, यहाँ पर आप देखेंगा, select करेंगे, तो यहाँ पर आपसे पुछे जागर, have you been found unfit for a position during medical examination, अगर आप medical examination unfit हुए है, त तरीके का आपके पास कोई भी है, इसका medical fitness वगरा problem नहीं है, if you answer to any of the question is yes, please furnishing the finding in brief, अगर आपने इस में से दोनों में से किसी में भी yes किया, तो आपको यहाँ पर उसके बारे में detail में जानकारी देनी होगी, नीचे आएंगे, आपको यहाँ पर अपना correspondence address, जिसको हम लोग local address बोलते हैं, उसको आपको यहाँ पर fill कर देना है, यह चीज आप अपना थोड़ा सा ध्यान से देख लेंगे, उसके बाद यहाँ पर आप अपने city का नाम इंटर करेंगे, address को आपको थोड़ा सा ध्यान से fill कर लेना है, जो भी आपका area pin code हो, आप अपने pin code को यहाँ पर nearest railway station, आप जहाँ भी रहते हैं, उसका nearest railway station कौन सा है, वो आपने railway station का नाम लेखेंगे, उसके बाद email ID primary, आपको एक अपना email ID यहाँ पर इंटर कर लेना है, यह चीज आपको थोड़ा सा ध्यान से देख लेना है, email ID को आप थोड़ा सा ध्यान से fill करेंगे, उसके बाद आप अपना optional email ID में यहाँ पर दूसरा भी दे सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर आप देखें, upload signature है, तो आपको यहाँ पर अपना signature को upload करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना photo को upload करना है, तो यहाँ पर मैं आपको अपना signature देखा देता हूँ, कैसे upload करेंगे, यहाँ प पर आप देखेंगे यहां पर अपलोड हो चुका है अगर आपको नहीं दिखे तो आप यहां पर रिफ्रेस्ट बटन है इस पर आपको क्लिक कर लेना है रिफ्रेस्ट किजेगा आपको यहां पर अपना सिगनेचर दिख जाएगा उसके बाद यहां पर आप अपने फोटो को upload करेंगे तो यहाँ पर choose file पे click करेंगे photo आपका 125 pixel से 95 pixel के बीच में होना चाहिए और 10 के भी से कम नहीं होना चाहिए तो यहाँ पर आप देखेंगे आपने अपना photo और अपना signature upload कर लिया उसकी बाद नीचे आपको next button पे click कर लेना है उसकी बाद अगले step में आप यहाँ पर ध्यान देंगे qualification से related जानकारी मांगी गई है तो weather full time regular course तो आपको यहाँ पर yes कर लेना है आप full time regular course किये थे iti में तो आपको यहाँ पर yes करेंगे उसकी बाद weather past अगर आप pass हो चुके हो तो यहाँ पर yes करेंगे उसकी बाद नीचे आपको अपने institute का नाम इंटर कर लेना है तो यहाँ पर आप अपने institute का नाम इंटर करेंगे उसकी बाद name of education board या affiliated university तो अगर आप ncvt है या जो भी आपका university या बोर्ड वो आप अपना यहाँ पर नाम लिखेंगे तो उसकी बाद month of year admission किस महीने में आपने admission लिया है नॉर्मली जुलाई अगस्त में ही हम लोग ITA का admission लेते हैं तो आपने हिसाब से उसको यहाँ पर select करेंगे उसकी बाद month of year passing तो जिस महीने में आपका अपना pass out किये हुए उस month को select करेंगे उसकी बाद year को आप अपना यहाँ पर select करेंगे अगर 18 से 20 था तो 20 यहाँ पर आपको select उसकी बाद duration of course आप यहाँ पर दिखने को मिल जागा दो साल एक महीने का आपका पूरा course था month year admission सब कुछ आप यहाँ पर fill कर लिए उसकी बाद date of declaration publishing of result above inter qualification तो यहाँ पर आपको थोड़ा से एक चीज़ ध्यान देना date of declaration या publishing of result तो आप अपने result में देखेंगे कोई एक date लिखा रहता है नीचे में लिखे रहेगा कि आपका result कब published हुआ या कब print out हुआ आपको यहाँ पर इंटर्ट कर देना है तो आप अपने अनुसार यहाँ पर उस date और महीने या दिन को select कर लेंगे तो यह चीज़ आपको थोड़ा से ध्यान से देख लेना है उसके बाद थोड़ा से नीचे आएंगे तो आपको अपना marks का pattern इंटर करना जैसे यहाँ पर आप देखेंगे semester wise यह यहाँ पर नॉर्मली हम लोग आईटे में यह वाइज होता है तो यह वाइज रहने देंगे उसके बाद year semester नंबर वन तो आपको सिमिस्टर नंबर वन में कितना ऊप्टेंड हुआ है वो आपको यहाँ पर ईंटर कर ले कुद्वेंगे टोटल जितना का भी मार्स UK कर रहा हु तो यहाँ पर उसको एड करेंगे लिधा रि защ यहाँ पर add हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपका total aggregate marks और aggregate percentage आपको यहाँ पर दिख जाएगा उसके बाद अगर आपके पास कोई प्रोफेशनल qualification है जैसे अगर आपने वीटेक, MBA, CA, LLB वगरा भी किया हुआ है तो यहाँ पर उसको select करेंगे अगर नहीं किया हो तो आप इसको छोड़ देंगे उसके बाद नीचे next button पर आपको click करने है तो यहाँ पर मैंने नहीं किया तो मैं इसको नोहीं कर देता हूँ यह ज्यादा बेटर रहेगा अब यहाँ पर आपसे experience मांगा जा रहा है अगर आपका कोई experience वगरा है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप पहले से job अगर किये हुए हो या फिर आपने apprenticeship किया हुआ है तो आप यहाँ पर eligible नहीं माने जा के next button पर click करेंगे अगली step में आप देखेंगे आपसे fee detail यहाँ पर मांगा जागा तो यहाँ पर you are exempted for paying any application fee you may proceed application submission तो यहाँ पर आपसे कोई भी fee नहीं लिया जा रहा है यह form बिल्कुल free है तो आप अगली step में बढ़ेंगे यहाँ पर next button को फिर से click करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप form submission पर देखेंगे एक चीज में और आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूं कि इसकी जो site है थोड़ी सी slow चल रही है तो आपको इसको refresh करकर के ही भरना है तो आप बिल्कुल भी patience रख करके इस form को fill up करेंगे उसके बाद यहाँ पर देखें आपसे declaration का एक check box मिलेगा इस पर आपको click कर लेना है उसके बाद अगर आप form submit करते हैं तो आप editing नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर validate नौप आप click कर लिजेगा अगर आप preview देखना चाहा है तो यहाँ पर आप preview बटन पर click कर सकते हैं तो यह आपका एक preview इस type से आपको दिख जागा आपके प video file जो है application का वो sent कर दिया जाएगा तो आप यहाँ पर okay button पर click करेंगे अब यहाँ पर आप देखेंगे यह आपका online application submitted successfully आप अपने application number को note down करके रख लेंगे और यह चीज आपको थोड़ा से ध्यान से देख लेना है आपकी mail ID को भीज़ दिया गया होगा तो यह आपका फाइनली form है यह आप अपना देख लेंगे print out वेगर आपको निकालना है तो निकाल लिजेगा color में print out निकाल लिजेगा नीचे यहाँ सत्या गुरुजी को अगले वीडियो में मैं फिर से आपके साथ मिलता हूँ तब तक के लिए जय हिन चय भारत